दरिद्रता दूर करने के 10 साधारण से उपाय एक बार जरूर सुने। नंबर एक, केले के पेड़ में जल चढ़ाएं। केवल गुरुवार ही नहीं बल्कि हर दिन केले के पेड़ में जल चढ़ाएं और घी का दिया जलाएं तो माँ लक्ष्मी की कृपा आप पर बनी रहेगी। नंबर दो, समुद्री नमक का पोचा लगाना चाहिए। घर में हमेशा समुद्री नमक का पोचा लगाना चाहिए, इससे भी दरिद्रता दूर रहती है। नंबर तीन, खाते समय उत्तर की ओर मुंह हो। जब भी खाना खाने बैठें तो ध्यान रहे कि आप उत्तर की ओर मुंह करके बैठे हो, इससे धन के साथ साथ आयु भी बढ़ती है। नंबर चार, कमल का फूल की पूजा करें। लक्ष्मी जी की मन से पूजा करें और उन्हें कमल का फूल अर्पित करें। फिर इस कमल के फूल को लाल कपड़े में लपेटकर अपनी तिजोरी में रखें तो फायदा होगा। नंबर पाँच, अक्षत को रखें अपने पास। लक्ष्मी जी पर चढ़ाए गए अक्षत को छोटे से कागज के टुकड़े में बांधकर अपने पर्स में रखें, इससे कभी पैसों की कमी महसूस नहीं होगी। नंबर छः, तुलसी के पौधे में दूध चढ़ाएं। हर गुरुवार को तुलसी के पौधे में दूध चढ़ाने से लक्ष्मी माँ का आशीर्वाद बना रहता है और घर में आर्थिक संपदा आती है। नंबर सात, पीपल के पेड़ की जड़ में पंचमुखी दिया लगाएं। संध्या काल मतलब दोपहर के बाद का समय में पीपल के पेड़ की जड़ में पंचमुखी दिया जलाना धन वृद्धि के लिए अति उत्तम माना जाता है। नंबर आठ, दक्षिण मुखी शंख की पूजा करनी चाहिए। जब भी आप लक्ष्मी गणेश की पूजा कर रहे हो तो वहाँ दक्षिण मुखी शंख भी रखें और उसकी भी पूजा करें। इसके बाद इस शंख को तिजोरी या सेफ में रखें तो ये फलदायक साबित होगा। नंबर नौ, केसर और चंदन को घिसकर सफ़ेद कपड़े को रंगे। केसर और चंदन को घिसकर एक सफ़ेद कपड़े को उसे रंगें और इसे अपनी तिजोरी या फिर अपनी अमूमन जगह पर रखें, जहां आप पैसे रखते हो वहीं बिछाकर रखें, लक्ष्मी जी का आशीर्वाद बना रहेगा। नंबर दस, मंदिर में हल्दी की माला टांगे। गुरुवार के दिन अपने घर के किसी कमरे या पूजा मंदिर में हल्दी की माला टांगे। साथ ही श्री हरि विष्णु और महालक्ष्मी जी को लड्डू का भोग लगाएं। ऐसा करने से आपके घर में हमेशा सुख समृद्धि बनी रहेगी। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद और आपका दिन शुभ हो।